आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Question is study the following information to answer the given question Question आपको क्या दियागा A number arrangement machine when given an input line of number rearrange then following the particular rule the following is an illustration of input and rearrangement आपको एक input दिया गया है और उसको machine किस तरीके से rearrange करती है वो आपको बताया गया है step 1 में 124 इस तरीके से हो जाता है second step इस तरीके से हो जाता है third इस तरीके से और fourth final step यह आ जाता है step 4 is the output of the above input as per the rule followed in the above step find out in each of the following question to appropriate steps for the given input input आपको दिया गया है और इसी तरीके से आपको arrange करना है ठीक है फिर question पूछ रहा है which of the following element to be the right of the element which is the 6 from the right end in the step 3 तो चलिए हम पहले इसको समझ लेते हैं आप यहाँ पर देखें कि क्या दिया गया है input दिया गया है और आपको 4 step दिया गया है आपको बस इतना है यह pattern समझना कि क्या हुआ है आप यहाँ pattern देख रहे हैं क्या हुआ है multiply by 2 हुआ है दूसरे में multiply by 3 हुआ है तीसरे में multiply by 3 फिर multiply by 2 फिर multiply by 3 फिर multiply by 2 फिर multiply by 3 और last में multiply by 2 फिर second step में क्या आता है second step में इन दोनों को जोड़ दे रहा है इन दोनों को घटा दे रहा है फिर इन दोनों को जोड़ दे रहा है, इन दोनों को घटा दे रहा है, फिर इन दोनों को जोड़ दे रहा है, और last में इन दोनों को जोड़ दे रहा है, फिर जो number आया, second step आपको जो आया, इनको आपस में multiply कर लिजे, तो आपने multiply किया, तो 2 multiply by 1, multiply by 7, कितना जाएगा, 14, इस स्टेप में आप देख रहे हैं कि डिवाइट वाइट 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 हो गया सारे नंबर डिवाइट वाइट वाइट है तो कितने आ गए इसी तरह हम चलिए जो हमारा इंपूट हम उसको अरेंज करते हैं हमारा इंपूट है आपको इंपूट दिया गया है 44 37 61 56 32 83 12 and 75 अब इसका इस्टेप 1 क्या होगा वो देखते हैं इस्टेप 1 हम निकालते हैं में आपको क्या करना है पहले multiply by 2 करना है तो कितना जाएगा 88 कि मु 1 1 1 3rd में भी 1 से multiply करना है तो कितना है जाएगा 183 फिर multiply by 2 यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 2 multiply by 3 multiply by 3 multiply by 2 तो 112 फिर multiply by 3 96 फिर multiply by 2 166 फिर multiply by 3 36 और फिर multiply by 2 कितना आ गया 150 step 2 में क्या करना आपको step 2 में आपको पता है कि इन दोनों के जो number है इनको add कर देना है एक करना एक करना है फिर mijnais फिर add फिर minus, फिर add, फिर minus, और last में क्या करना है, add कर देना है, यहाँ पर add का sign होगा, यह add हो रहा है, ठीक है, तो अब इस तरीके से जब आपने किया, तो आपको क्या value मिल नहीं है, वो देख लेते हैं, second step में आपको value मिल जाएगी, इन दोनों को add करेंगे, 199, फिर घटाएंगे, 72, फिर add करेंगे 295, फिर घटाएंगे 16, फिर add करेंगे 262, फिर add करेंगे, minus करेंगे 130, और फिर add कर देंगे, तो 180, 6 आगया, अब आपका third step क्या करेंगा, फिर, third step में आपको करना है, इन दोनों को, आपस में सारी numbers को multiply कर लेना है, तो आप multiply करते हैं, कितना आजाएगा, 81 1, 9, 9 को multiply करेंगे, तो यही आएगा, इसी तरह, 7 multiply by 2, कितना आजाएगा, 14, यह कितना आजाएगा, 96, 24, 0, and 48, fourth step में क्या करना है आपको, fourth step आपका कह रहा है, कि divided by 2, कितना आजाएगा, 40.57, 45, 3, 12, 0, and 24, अब आपका question क्या पूछ रहा है, उसका answer देख लेते हैं, question पूछ रहा है कि, which of the following element is second to the right of the element, which is 6th from the right end in step 3, आपके step 3 में, right से 6th element, तो first, second, third, fourth, five, and six, कितना है, वो 14 है, ठीक है, और इसके right में second, 14 के, क्या कर रहा है आप से दिखिए, element is second to the right of the element, तो second right इसका क्या होगा, 6, और यहाँ पर आपको option क्या दिया गया है, अब वो देखने 6 है कि नहीं, आप देख रहा है कि 20, 90, none of these and 32, तो third will be the right answer, none of these, thank you.